अस्सलाम वालेकुम students and welcome back to our YouTube channel. You are watching M Ahmad Nazeer channel. जी बेटा जी 9th class biology chapter number 4 का आज का हमारा लेक्चर नंबर 4 है। आज का जो हमारा टॉपिक है वो है mitochondria. हमने सेल ऑर्गेनेलिस स्टार्ट की थी। सेल ऑर्गेनेलिस क्या होती है? जिन्हें सब सेलुलर स्ट्रक्चर्स भी कहा जाता है, जो कि सेल के अंदर प्रेजेंट होते हैं, ठीक है। उनमें से हमने न्यूक्लियस के बारे में डिस्कस कर लिया था, राइबोसोम के बारे में डिस्कस कर लिया था। आज का जो हमारा टॉपिक है वो है mitochondria. जी बच्चे, mitochondria क्या है? mitochondria के बारे में कहा जाता है इसे पावर हाउस ऑफ सेल कहा जाता है। ये वर्ड आपकी बुक में नहीं लिखा हुआ, लेकिन आपको पता होना चाहिए। Power house of cell, power house of cell क्यों कहा जाता है? क्योंकि ये क्या करता है, ये एक फंक्शन परफॉर्म करता है। इसका फंक्शन क्या है कि ये एनर्जी प्रोड्यूस करता है, इसी वजह से पावर हाउस कहा जाता है। और वो एनर्जी कैसे प्रोड्यूस होती है? वो होती है एक प्रोसेस से जिसका नाम है एरोबिक रेस्पिरेशन। बेटा आपने परेशान नहीं होना, अगर आपसे आप एरोबिक रेस्पिरेशन की जगह आपसे सेलुलर रेस्पिरेशन का वर्ड यूज़ कर दिया जाए, जो सेल के अंदर रेस्पिरेशन होती है या फिर एरोबिक रेस्पिरेशन, दोनों एक ही बात है। तो रेस्पिरेशन का प्रोसेस जो है ये होता ही एनर्जी हासिल करने के लिए है। तो रेस्पिरेशन का जो प्रोसेस है, जो रिएक्शन है, वो होता है mitochondria के अंदर। इस वजह से जो है इसे कहा जाता है कि ये एनर्जी प्रोड्यूस करने वाला पावर हाउस है सेल के अंदर का। आपको याद हो तो चैप्टर नंबर 1 में जहाँ पर आपने ऑर्गेनेलिस के बारे में डिस्कस किया था, वहाँ पर हमने पढ़ा था दो ऑर्गेनेलिस के नाम, उनमें से एक थी राइबोसोम, और राइबोसोम हमने कहा था प्रोटीन सिंथेसिस करता है, जबकि mitochondria हमने कहा था कि ये रेस्पिरेशन का प्रोसेस करते हैं, ठीक है। इसके स्ट्रक्चर के बारे में बात की जाए तो mitochondria जो है एक डबल मेम्ब्रेन बाउंडेड स्ट्रक्चर है, और वो जो डबल मेम्ब्रेन बाउंडेड स्ट्रक्चर है उसमें जो बाहर वाली मेम्ब्रेन है वो स्मूथ है। मैं यहाँ पर अगर डायग्राम बना दूँ आपके सामने कि क्या है, कैसे डायग्राम बनाएंगे आप, एक ओवल शेप स्ट्रक्चर बनाएंगे, ठीक है। ओवल शेप स्ट्रक्चर को थोड़ा थ्री डी डायग्राम बनाने के लिए इस तरह से नीचे इसके लाइन बनाएंगे, और इनर मेम्ब्रेन को शो करने के लिए ये आप बना देंगे इनर मेम्ब्रेन, ठीक है, इस तरह से। तो क्या कहा कि जो mitochondria है वो क्या है, डबल मेम्ब्रेनस स्ट्रक्चर है, दो मेम्ब्रेन्स हैं इसकी। वो जो दो मेम्ब्रेन है कौन कौन सी है, एक है आउटर मेम्ब्रेन, ठीक है, और वो कैसी है, स्मूथ है, नज़र आ रहा है आपको, बिल्कुल सीधी स्मूथ है। जबकि जो इनर मेम्ब्रेन है ये वाली, ये जो इनर मेम्ब्रेन है, इनर मेम्ब्रेन, ठीक है, डबल मेम्ब्रेन है, उनमें से एक स्मूथ है, एक इनर जो है वो कैसी है, वो फोल्डिंग वाली है। फोल्डिंग का क्या मतलब है, आपको नज़र आ रहा है कि ये जो इनर मेम्ब्रेन है ये इस जगह से ऐसे अंदर की तरफ फोल्ड हुई हुई है। तो इन इन फोल्डिंग्स को, इन अंदर की तरफ जो स्ट्रक्चर जा रहे हैं, इसे क्या कहते हैं, इसे कहते हैं क्रिस्टी।
ठीक है। इनफोल्डिंग, इनफोल्डिंग्स को क्या कहते हैं? क्रिस्टी कहते हैं। तो mitochondria की double membrane, outer membrane smooth, inner membrane, infoldings, infoldings को क्या कहते हैं? क्रिस्टी कहते हैं। इसके अलावा इसके अंदर जो साइटोप्लाज्म होता है, mitochondria के अंदर, इसके अंदर जो फ्लूइड होता है, जैसे हमने पढ़ा सेल के अंदर का फ्लूइड साइटोप्लाज्म, न्यूक्लियस के अंदर का फ्लूइड न्यूक्लियोप्लाज्म, तो इस mitochondria के अंदर का जो फ्लूइड है वो क्या कहलाएगा? ये कहलाता है मैट्रिक्स। अब ये जो मेम्ब्रेन है और ये जो मैट्रिक्स है, इसके अंदर डिफरेंट केमिकल रिएक्शंस होते हैं, ठीक है। और वो केमिकल रिएक्शंस ऑब्वियसली किसके होंगे? मेजर वो तो होंगे रेस्पिरेशन के, लेकिन रेस्पिरेशन के अलावा और भी कुछ रिएक्शंस हैं, कुछ प्रोसेसेस होते हैं जो कि mitochondria के अंदर परफॉर्म होते हैं, ठीक है। अब mitochondria क्योंकि मेम्ब्रेन बाउंडेड, अ, स्ट्रक्चर है तो ये सिर्फ और सिर्फ यूकैरियोटिक के अंदर पाया जाएगा। हम देखेंगे डिफरेंस बिटवीन प्रोकैरियोट्स और यूकैरियोट्स, तो, अ, प्रोकैरियोट्स के अंदर मेम्ब्रेन बाउंडेड ऑर्गेनेलिज नहीं होती हैं, प्रो-, अ, यूकैरियोट्स के अंदर होती हैं, इसलिए ये भी जो है यूकैरियोट की बॉडी के अंदर, जो कि यूकैरियोटिक सेल के अंदर या यूकैरियोटिक ऑर्गेनिजम्स की बॉडी के अंदर हम कह सकते हैं पाया जाता है। उसके बाद है कि जो mitochondria है इसकी बॉडी के अंदर इसका अपना डीएनए होता है, ठीक है, और उसके अलावा इसके अंदर राइबोसोम्स भी होते हैं। क्या होते हैं? राइबोसोम्स। और ये राइबोसोम्स हमें पता है क्या काम करते हैं, राइबोसोम करते हैं प्रोटीन सिंथेसिस। तो अगर mitochondria को प्रोटीन की ज़रूरत पड़े तो ये अपने अंदर मौजूद राइबोसोम से प्रोटीन बना लेते हैं। और ये राइबोसोम जो हैं ये प्रोकैरियोटिक, अ, सेल्स के अंदर पाए जाने वाले राइबोसोम से ज़्यादा रिजेम्बलेंस रखते हैं, ठीक है। उसके अलावा इस डीएनए का क्या मकसद है? अ, डीएनए का आपको पता है कि डीएनए जो है वो, अ, डिवीजन के टाइम पे हेल्प करता है, जब एक सेल से दो सेल बनने होते हैं। तो यहाँ पर इस डीएनए का क्या काम है? इसका काम है कि वो बॉडी के पार्ट्स, वो सेल्स जहाँ पर एनर्जी ज़्यादा चाहिए होती है और एनर्जी बनाने वाला mitochondria है, तो mitochondria की ज़्यादा ज़रूरत होगी। Mitochondria क्या करेंगे? डिवाइड हो जाएंगे अपने डीएनए की वजह से, ज़्यादा mitochondria हो जाएंगे और उससे जो है वो क्या करेंगे? एनर्जी ज़्यादा प्रोड्यूस कर सकेंगे, ठीक है। तो mitochondria बेटा इंपॉर्टेंट लॉन्ग क्वेश्चन है, ये आपने अच्छे से याद करना है। है तो हालांकि सिर्फ दो पैराग्राफ्स बन जाते हैं या तीन पैराग्राफ से छोटे छोटे से, लेकिन हेडिंग्स के साथ आप इस क्वेश्चन को अटेम्प्ट करेंगे और डायग्राम की प्रैक्टिस ज़रूर कीजिएगा, ठीक है। अ, इसके बाद हम पढ़ते हैं, अ, Endoplasmic reticulum. मैं थोड़ा सा सीक्वेंस चेंज कर रही हूँ अपने video की टाइमिंग के हवाले से, ताकि अगर हम प्लाज्मिड करते हैं तो video थोड़ी लेंथी हो जाएगी। अ, तो हम नेक्स्ट पढ़ लेते हैं Endoplasmic reticulum. वो छोटा टॉपिक है, इसके साथ एडजस्ट हो जाएगा, ठीक है जी बेटा जी। नेक्स्ट जो पॉइंट है हमारे पास वो है Endoplasmic reticulum. Reticulum का वर्ड यूज़ होता है नेटवर्क के लिए, ठीक है, नेटवर्क। तो यहाँ पर क्या है, Endoplasmic reticulum में बेसिकली किस चीज़ का नेटवर्क है? यहाँ पर नेटवर्क है इंटरकनेक्टेड चैनल्स का, इंटरकनेक्टेड चैनल्स का। चैनल्स मीन्स यहाँ पर है रास्ते, हमें पता है वैसे तो चैनल्स का मीनिंग, लेकिन यहाँ पर जो है बेसिकली ट्यूब्स हैं।
कि ये आपको मैं समझाती हूँ कि ये है सेल, सेल के अंदर ये है न्यूक्लियस। तो न्यूक्लियस की जो पोरस साइड होती है वहाँ से इस तरह से एक मेम्ब्रेन का स्ट्रक्चर इस तरह से निकलता है, ठीक है। इसके साथ फिर कनेक्ट करता हुआ दूसरा, फिर यहाँ से कनेक्ट करता हुआ तीसरा, तो इस तरह से इसे कहा जाता है कि इंटरकनेक्टेड जो है चैनल्स का नेटवर्क सेल के अंदर पाया जाता है, उसे Endoplasmic recticulum कहा जाता है। अब Endoplasmic recticulum की दो टाइप्स हैं, कौन-कौन सी हैं वो देखते हैं हम, ठीक है। टाइप्स हैं इसकी दो टाइप्स हैं, एक है स्मूथ Endoplasmic recticulum जिसे एस ई आर बोलेंगे, और दूसरी है रफ Endoplasmic recticulum जिसे आर ई आर बोलेंगे। जो स्मूथ Endoplasmic recticulum है इसका नाम स्मूथ क्यों है? क्योंकि इसके सरफेस के ऊपर कोई भी फर्दर स्ट्रक्चर अटैच नहीं होता, जिसकी वजह से इसकी जो सरफेस है वो स्मूथ अपीयरेंस शो करती है। तो स्मूथ अपीयरेंस शो करने की वजह से इसका नाम S E R smooth Endoplasmic reticulum है। जबकि आर ई आर में क्या है कि इसकी जो सरफेस है वो स्मूथ नहीं होती, क्योंकि इसके ऊपर जो है राइबोसोम्स अटैच होते हैं। आपको याद हो तो हमने पढ़ा था राइबोसोम के टॉपिक में कि राइबोसोम या तो फ्री फॉर्म में एग्जिस्ट करते हैं या फिर जो है अटैच फॉर्म में, और अटैच फॉर्म में वो Endoplasmic recticulum के ऊपर अटैच होते हैं। तो जब ये अटैच फॉर्म में होते हैं तो ये सरफेस जो है ये स्मूथ नहीं रहेगी और बन जाएगी रफ Endoplasmic recticulum, ठीक है। इसके बाद इसके फंक्शंस देख लेते हैं। आपको सवाल आ सकता है कि why S E R called so, के स्मूथ Endoplasmic recticulum एस स्मूथ क्यों कहलाती है, रफ Endoplasmic recticulum रफ क्यों कहलाती है। तो स्मूथ Endoplasmic recticulum में क्या है, अम, इसका फंक्शन क्या है, इसके दो से तीन फंक्शन है। पहला फंक्शन है कि ये लिपिड से रिलेटेड काम करती है, लिपिड मेटाबॉलिज्म। लिपिड से रिलेटेड जो भी फंक्शन होगा उसकी मीन्स डिटो कैलेसिंथेसिस होगी या फिर ब्रेकडाउन होगी, उससे रिलेटेड काम करेगा। उसके अलावा है ट्रांसपोर्ट ऑफ मटेरियल, इसका काम है transport of material, different materials को, यानी कि अगर इसके अंदर कोई मटेरियल बना है तो यहाँ से गोल्जी अपरेटस तक पहुँचाना है, इस तरह से ट्रांसपोर्ट ऑफ मटेरियल इसके फंक्शन में आ जाएगा। और तीसरा इसका काम है डिटॉक्सिफिकेशन। डिटॉक्सिफिकेशन का क्या मतलब है? डिटॉक्सीफाई करना, कि कोई भी टॉक्सिक सब्सटेंस अगर बॉडी के अंदर, सेल के अंदर एंटर हो गया है तो उसे डिटॉक्सीफाई कौन करता है? स्मूथ Endoplasmic recticulum करती है। दूसरी तरफ है rough E R, endoplas-, rough Endoplasmic reticulum. तो इसमें क्योंकि प्रेजेंट है राइबोसोम, तो राइबोसोम की प्रेजेंस की वजह से जो है क्या होता है, इसके अंदर किस चीज़ की सिंथेसिस होती है, प्रोटीन सिंथेसिस होती है, ठीक है, प्रोटीन सिंथेसिस।
तो बेटा जी रफ एंडो Endoplasmic रेटिकुलम के बारे में हमने क्या पढ़ा? सबसे पहले इसकी डेफिनेशन जो आप कह सकते हैं कि नेटवर्क ऑफ चैनल्स है, इंटरकनेक्टेड चैनल्स है, ठीक है, जो कहाँ प्रेजेंट होता है, न्यूक्लियस के साथ ये मेम्ब्रेनस स्ट्रक्चर स्टार्ट होता है। इसकी टाइप्स हैं, दो टाइप्स हैं, एक है स्मूथ Endoplasmic रेटिकुलम, दूसरी है rough Endoplasmic reticulum. Smooth Endoplasmic reticulum smooth क्यों कहलाती है? क्योंकि इसकी सरफेस स्मूथ होती है एब्सेंस ऑफ राइबोसोम्स की वजह से। रफ एंडोप्लाज्मिक रफ क्यों कहलाती है? क्योंकि इसके ऊपर राइबोसोम्स मौजूद होते हैं, रफ अपीयरेंस शो करते हैं। राइबोसोम की प्रेजेंस की वजह से ये प्रोटीन सिंथेसिस करते हैं, जबकि स्मूथ Endoplasmic रेटिकुलम जो है वो क्या क्या फंक्शन करते हैं? Lipid metabolism, transport of materials और डिटॉक्सिफिकेशन ऑफ हार्मफुल सब्सटेंसेस या हार्मफुल मटेरियल। ठीक है जी, आज के लिए इतना ही। इंशाल्लाह नेक्स्ट वीडियो में हम प्लाज्मिड प्लास्टिड्स को स्टडी करेंगे। प्लास्टिड एक लॉन्ग क्वेश्चन है जिसमें हम देखेंगे तीन तरह के प्लास्टिड्स होते हैं, क्लोरोप्लास्ट, क्रोमोप्लास्ट और ल्यूकोप्लास्ट। ठीक है, तो नेक्स्ट वीडियो में इंशाल्लाह उसे स्टडी करेंगे। अल्लाह हाफ़िज़।